नमस्कार, सरकारी जॉब की तैयारी करने वाले स्टूडेंटों के लिए काफ़ी अच्छी खबर है। जी हाँ दोस्तों, आज हम फिर से हमारे यूट्यूब चैनल यानी कि vacancy era education के जरिए एक और अच्छी वैकेंसी की बात करने वाले हैं। खासकर हम उस कंपनी की बात करेंगे जिसमें कई बार अप्रेंटिस की और परमानेंट जॉब निकल चुकी है। एक बार फिर से परमानेंट वैकेंसी निकली हुई है, भारतीय इलेक्ट्रिकल लिमिटेड। इसका नाम आपने पहले भी सुना होगा। जो विद्यार्थी नए हैं उनके लिए अच्छी खबर है, जिन्होंने इसमें अगर नोटिफिकेशन प्राप्त किया है अच्छी बात है। जो पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन ऑन कीजिएगा। अब मैं शुरुआत करूं इस वैकेंसी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, एकदम परमानेंट और सरकारी जॉब है और भारत के सभी विद्यार्थी इस वैकेंसी का फ़ायदा उठा सकते हैं 25 नवंबर से पहले। भले ही वो महिला हो, पुरुष हो, कोई भी हो या विकलांग हो, आप सभी इसमें आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की पहली कंडीशन इसमें होगी, सबसे पहले आपको इसमें नोटिफिकेशन देखना होगा। नोटिफिकेशन के अनुसार आप इसमें आवेदन कर पाएंगे, जिसमें कुछ क्वालिफिकेशन निर्धारित की हुई है और कुछ पोस्टों के लिए यहाँ पे अलग-अलग ट्रेड भी निर्धारित की हुई है। अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो दोस्तों नोटिफिकेशन देखिएगा। लेटेस्ट भर्ती है, अभी आपको बता दें कि ये करीबन नवंबर में जारी हुआ है और 25 नवंबर इसकी अंतिम तारीख हुई है। नोटिफिकेशन की बात करें तो दोस्तों ये इसका नोटिफिकेशन है, इसके अनुसार आप यहाँ पे जानकारी ले सकते हैं। तो भारतीय इलेक्ट्रिकल लिमिटेड नवरत्न कंपनियों में से रक्षा मंत्रालय के अनुसार एक और बड़ी वैकेंसी निकाली हुई है, जिसमें मुख्य कंपनी और अपने संचालक निर्धारित के अनुसार परियोजना के अनुसार अभ्यर्थियों की आवश्यकता आधारित बताई गई है। यहाँ पे सबसे पहले हम बात करें ट्रेनिंग इंजीनियरिंग की पोस्ट के अनुसार तो बीटेक वाले स्टूडेंट अप्लाई करेंगे। Experience in the level sorry post और इसके अनुसार आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। कुछ पोस्टों में एक्सपीरियंस निर्धारित किया गया है, कुछ पोस्टों में एक्सपीरियंस निर्धारित नहीं किया गया है। यहाँ पे देखिएगा ज़्यादातर उन विद्यार्थियों की बात की हुई है जिनके पास डिप्लोमा है, सिविल ब्रांच का एक्सपीरियंस है, इलेक्ट्रिकल कम्युनिकेशन है, मैकेनिकल्स है, तो यानी कि सबसे ज़्यादा इन बीटेक वाले स्टूडेंटों की डिमांड की हुई है। आगे हम बात करें तो यहाँ पे देखिएगा ट्रेनिंग वन, ट्रेनिंग टू, ट्रेनिंग थ्री के अनुसार यहाँ पे अलग-अलग विवरण दिया हुआ है। भारत के सभी विद्यार्थी यहाँ पे देखिएगा आपको आवेदन करने के लिए भारत के सभी विद्यार्थियों के लिए मौका दिया हुआ है। 18 या फिर इससे अधिक तक आयु सीमा है तो आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। 5, 3 और चार टेन ईयर्स का रिजर्वेशन सुविधा उपलब्ध कराया हुआ है। बीई बीटेक इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के अनुसार फर्स्ट क्लास जर्नल को यहाँ पे इनवाइट किया गया है। देखिएगा ट्रेडों का यहाँ पे विवरण दिया हुआ है, आप ट्रेड देख सकते हैं एक बार अगर आप इसमें अप्लाई करते हैं तो। तो दोस्तों वित्त में अनुभव की बात की जाए तो दोस्तों अनुभव के बारे में यहाँ पे जानकारी दी हुई है। साथ ही यहाँ पे चयनित प्रक्रिया की बात करें तो दोस्तों आप यहाँ पे candidate should be meet of qualification criteria का जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है, सॉरी विज्ञापन है, उसके अनुसार यहाँ पे रिटन टेस्ट निर्धारित किया गया है। उसके बाद इंटरव्यू टेस्ट निर्धारित किया गया है, यानी कि आपकी दो स्टेप होगी, दो स्टेप के पास आप इसमें क्लियर कर पाएंगे और उसके अनुसार फिर इसमें नौकरी ले पाएंगे।
तो दोस्तों एप्लीकेशन फ़ीस 200 से 500 रुपये होगी, 200 S C S T category की और 500 रुपये जनरल कैटेगरी की। आगे हम बात करें, आपको पता ही है कि इसकी अंतिम तारीख क्या होगी, 25 नवंबर इसकी अंतिम तारीख होगी। आवेदन प्रक्रिया की स्टार्टिंग हो चुकी है, online apply कर सकते हैं। ये देखिएगा, अप्लाई करने की इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इसका लिंक आपको नीचे दिया जाएगा। अगर आपको फिर भी डाउट हो या फिर किसी प्रकार का सवाल जवाब हो, आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं और पूरी जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा, और फिर भी किसी प्रकार का डाउट हो तो आप फिर से कमेंट कर सकते हैं और Instagram और Facebook पेज को भी फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। तो कैसा लगा वीडियो? अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए। Thank you दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।